अगर आप इस कंफ्यूजन में हो कि मार्केट में चल क्या रहा है, हायरिंग भी हो रही है और फायरिंग भी हो रही है, कहीं पे हंड्रेड परसेंट भी हाइक मिल रहा है, कहीं पे ले ऑफ कर रहे हैं, उल्टा कम पैकेज भी दे रहे हैं, तो यार समझ नहीं आ रहा चल क्या रहा है। यही आपके दिमाग में है? कोई बात नहीं, आप सही चैनल पे आए और मैं आपका आज ये कन्फ्यूजन पूरा क्लियर कर दूंगा। I have almost ten years of experience जो अभी दिसंबर में होने वाला है, और मुझे यूट्यूब करते हुए साढ़े तीन साल हो गए। मैंने अपने करियर में टोटल थर्ड कंपनी में काम कर रहा हूँ, ज़्यादा स्विच नहीं मारे, जहाँ जहाँ रुका लंबा रुका, बिकॉज मुझे वहाँ पे सीनियर्स अच्छे मिले। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि रियलिटी में मार्केट कैसा चल रहा है। As per news, India's job market sees three percent monthly rise and gig job surge by one eighty four percent. And it is also said that कि जो शेयर प्राइसेस थे पिछले साल जो ट्वेंटी टू परसेंट से लेके फोर्टी सिक्स परसेंट हो गए, मतलब डबल भी हो गए हैं बहुत सारे कंपनीज के शेयर्स, स्पेशली आईटी शेयर्स। तो इसका मतलब क्या है कि प्रॉफिट हो रहा है, ओके, कैश ओवरफ्लो की बात हो रही है यहाँ पे, ओके, कंपनी को फायदे हो रहे हैं। रियलिटी में क्या हो रहा है पता है? एक एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ आपके साथ, उससे आपको थोड़ी सी क्लैरिटी मिल जाएगी। एक लड़का था, ओके, बैंगलोर गया जॉब करने, आ, उसको मिली नहीं। फिर उसके बाद उसने एक एडटेक इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिया। वो एडटेक बोलते थे टेंशन मतलब हम आपका कैसे भी करके फेक एक्सपीरियंस देके बना देंगे। उसने बोला कि यार मुझे क्या ज़रूरत है फेक एक्सपीरियंस की, आई एम फाइन। उसने अप्लाई किया, नहीं हुआ, उसके रूममेट ने बनवाया, उसका हो गया। अब लास्ट में जाके इसका दिमाग सनक गया कि यार इनका हो गया, इनके दस दस लाख के पैकेज लग गए, मेरा क्यों नहीं लग रहा। होता ही है, यही होता है कि भाई इसका पैकेज इतना, इतना पैकेज इतना, मेरे साथ भी कुछ हुआ है लाइफ में, वो मैं आपको अपकमिंग वीडियोस में बताऊंगा। बट इसके केस में क्या हुआ, अब इसको फियर आ गया कि भाई दस लाख का इसका पैकेज लग गया, दो साल का फेक एक्सपीरियंस लेके, और वो जॉब भी कर रहा है डेटा एनालिस्ट में, मेरा क्यों नहीं लग रहा। अब इसने क्या किया, इसके पास नॉलेज कम थी एज कंपेयर टू उनसे, वो स्मार्ट भी कम था, बट स्टिल इसने क्या किया, फेक एक्सपीरियंस बनाया, लास्ट में जाके जॉब क्रैक करी। सामने वाले ने बोला कि हम आपको आठ देंगे, इसने बोला कि नहीं मुझे दस तो चाहिए, तो सामने वाले ने नौ दे दिया। अब तुम इमीडिएट ज्वाइनर हो, सामने वाला भी सोच लेता कि कोई बात नहीं, आ तो रहे हो दो दिन में, चलो ले लेते हैं, दे दिया। अब वहाँ पे जाके समहाउ परफॉर्म नहीं कर पाया, दिक्कत आई, मे बी सीनियर्स अच्छे नहीं मिले, काम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड मिल गया। अब क्या हुआ, मैनेजर ने तीन महीने बाद ही बोला कि भाई मैं तुझे पीआईपी में डाल रहा हूँ। अब नाइन्टी परसेंट चांसेस यही होता है जब कोई पीआईपी में जाता है उसको कंपनी निकाल देती है, हुँ? क्योंकि बेंच पे ऑलरेडी बहुत सारे लोग हैं। ओके, तो इतना तो पता चल गया भाई तुम्हारी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, पर तुम्हारी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है तो तुमको क्यों रखे बेंच पे, तुमको कर देंगे टाटा बाय बाय। ओके, यही हो रहा है। तो यहाँ से क्या सीखने को मिला कि जब तुम्हें अपनी स्किल्स के ऊपर कॉन्फिडेंस ना हो, ओके, तो बेटर है कम पैकेज वाला जॉब स्टार्टिंग में क्रैक करो, बिकॉज तुम सोचते हो पैसे के पर्सपेक्टिव से, कंपनी भी सोचती है पैसे के पर्सपेक्टिव से, तुम कमाने के पर्सपेक्टिव से सोचते हो, वो सेविंग बचाने के पर्सपेक्टिव से सोचते हैं, राइट। बात सारी पैसे की है। जब तुम कम पैसा मांगोगे तो सामने वाले को भी लगा रहे यार दो साल का एक्सपीरियंस है, चार पाँच लाख ही तो है, कोई बात नहीं, कर लेंगे एडजस्ट, है ना। तब क्योंकि ये क्या करते हैं, तो क्लाइंट से पैसे लेते हैं ना, उनको दिखाते हैं। बहुत सारे स्टार्टअप्स में क्या होता है, आपका दो तीन साल का एक्सपीरियंस होता है, क्लाइंट को पाँच पाँच छः साल का दिखा देते हैं।
आपको जो इस साल प्रमोट किया है, ओके, तो क्या किया, आपको प्रमोट किया, जिसको ड्राई प्रमोशन के नाम से भी बहुत फेमस हुआ, इस बार बहुत लोगों को प्रमोट किया, सिर्फ पाँच परसेंट हाइक दे के या सात परसेंट, बस इतना ही दिया। जबकि किसी ज़माने में प्री कोविड में भी थर्टी से लेके फिफ्टी परसेंट हाइक मिलता था एक प्रमोशन पे, इस बार नहीं दे रहे। क्यों? तुम्हें ऑलरेडी तुम्हारी सैलरी बहुत ज़्यादा है, क्लाइंट अब तुम्हारी प्रमोशन कर दी, क्लाइंट को दिखाएंगे भाई हमारे पास अभी एक और सीनियर रिसोर्स है, इसका खर्चा ज़्यादा है, बिलिंग होती है, इनके बजट्स होते हैं, स्टैंडर्ड रेट्स होते हैं, स्टैंडर्ड रेट्स क्लाइंट को भेज देते हैं, क्लाइंट बोलता है ठीक है ओके, बट क्लाइंट भी आगे एक्सपेक्ट करता है कि आपको वैसी नॉलेज हो, बट वही बात है, मैनेजर सब संभाल लेते हैं, दे अंडरस्टैंड एवरीथिंग, अंडरस्टूड। अब मेरे पास कुछ लोग भी आ रहे हैं, टॉपमेट पे भी आते हैं, LinkedIn पे भी मैसेज आता है कि सर मेरे पास दो तीन जॉब ऑफर्स लेटर्स हैं, आप कुछ हेल्प करो। मतलब मार्केट में जॉब तो मिल रही है, या तो तुम सही ढंग से अप्लाई नहीं कर रहे या तुम्हारे स्किल्स में कमी है, दो ही चीज़ों में होगी। या तुम्हारे रिज्यूमे में प्रॉब्लम जो वहाँ तक पहुँच नहीं रहा, अगर पहुँच गया तो उसके बाद स्किल्स में प्रॉब्लम जो तुमको पैकेज नहीं दे रहा। अभी मार्केट में कैसा है, मैनेजर्स तक का यहाँ सीन हो चुका है। स्टार्टिंग में तो देखो डेवलपमेंट कराना, काम कराना, सबको हायर कर लिया हाई पैकेज, बट अब उनको पता है कि भाई धीरे धीरे डाउन साइजिंग करनी पड़ेगी एक स्टेज पे आके, क्योंकि तब वो प्रोडक्ट मेच्योर होने लगेगा और जो सिलेक्टेड लोग रहेंगे टीम में, ठीक है, या फिर जो बहुत ज़्यादा मुझे फेवर करेंगे या फिर बहुत ज़्यादा जो इंटेलिजेंट होंगे, वो कुछ भी सिचुएशन हो सकता है, है ना, या तो कोई पुराना रिसोर्स भी हो सकता है, तो उसी को रिटेन कर देंगे, नए वाले को बोलेंगे भाई तू जा, और पुराने वाला शायद उस टाइम पे प्रमोट भी हो चुका होगा। तो मार्केट में बहुत मिक्स्ड इमोशंस चल रहे हैं, ओके, ये आपको समझदारी से चलना है कि आपके लिए बेस्ट क्या है। नाउ यू हैव सीन कि मार्केट में इस समय बहुत बड़ा गैप आ चुका है in college as well as industry, मतलब बिकॉज इंडस्ट्री की एक्सपेक्टेशन बहुत हाई हो चुकी है, ओके, कॉलेज वो दे नहीं पा रहा है। So to fill that gap, Masai School has launched a program in collaboration with IIT Guwahati for a course in software development named Micro Credit Program in CSE. There you will have live lectures and evaluations by IIT professors, access to all IIT Guwahati campus and labs. Next program is going to start from 13th May 2024. Here they will make sure that you feel like an IITian where you learn directly from IIT professors, access to all IIT Guwahati campus and events, graduation ceremony at IIT campus. So the curriculum overview is like that. Here you have a trimester duration 16 weeks, commitment Monday to Friday 8 p.m. to 9 p.m., Saturday morning 11 a.m. to 5 p.m. Courses like mathematics for computer science, computer science and programming, data structures, database systems, which will help you to not only crack service-based companies, also product-based companies as well. Here all the professors are from IIT only who will teach you as well as mentor you. Regarding job assurance, the eligibility is complete trimesters assessments and capstone projects, attain a cumulative score of 70% and above. So here the admission process is totally online where you have to pay the registration fee and block your seat. And at last, trimester and fees architecture is on your screen. You can block your seat by paying only 5,000 rupees and rest the trimester fees you can pay on EMI as well. So if you want to be taught by industry experts, especially IIT Guwahati professors, then this program is best for you. Link is in description and in comment section. चलो फिर अपना वीडियो भी कंटिन्यू करते हैं। ये सबको पता है कि पिछले साल की हायरिंग और इस साल की हायरिंग में फ़र्क है। पिछले साल बहुत ज़्यादा कम हायरिंग हो रही थी, इस साल थोड़ी सी इंप्रूव हो रही है और ये साल उन लोगों के लिए बेस्ट है जिनका पैकेज अब तक भी कम रह गया था। सुनो, मार्केट में ना एक स्टैंडर्ड सेट हो चुका है कि आपका तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आपको हम आठ नौ लाख दस लाख भी दे सकते हैं। Companies ready to give you, ready to give you ten lakh also, but condition is you should be above average. आपको अगर हम कोई काम दे रहे हैं तो आप वो काम खुद कर लो, रेदर देन किसी और से हेल्प लेने के बजाय बजाय या फिर सीनियर्स के ऊपर डिपेंडेंट होने की बजाय, because right now they don't have time, they have limited resources, they are ready to pay you. मैं वही बोल रहा हूँ, वो चाहते हैं कि भाई रेदर देन पाँच पाँच लाख के दो जूनियर्स लेने के बजाय कोई बात नहीं, हम दस लाख तुझे भी देने को रेडी हैं, बट तेरे पास नॉलेज होनी चाहिए। और इस समय अगर मैं बात फ्रेशर्स की बात करूँ, उनका भी एक अच्छा टाइम आने वाला स्टार्ट हो चुका है, बिकॉज इस साल देखो ना, टीसीएस एक प्राइम कंपनी होती है जो क्या बोलते हैं बेंचमार्क सेट करती है सारी कंपनीज का कि मार्केट कैसा चल रहा है। टीसीएस ने अगर फास्ट स्पीड पे हायरिंग स्टार्ट कर दी, अपने टीसीएस एनक्यूटी लेने स्टार्ट कर दी इस साल से, तो इसका मतलब मार्केट ठीक हो रहा है, दोबारा फ्रेशर से एक्सपेक्टेशंस आ रही है, वो आनी आएंगी भी, बिकॉज कोविड फेज खत्म हो गया यार, ट्वेंटी ट्वेंटी से स्टार्ट हुआ था, कॉलेज चार साल का होता है तो ट्वेंटी ट्वेंटी फोर आ गया, तो उनको भी हो गया कि भाई जो उस टाइम पे पिछले थर्ड लाइक दो हज़ार बीस इक्कीस वाले जो पास आउट थे वो हो गए खत्म, जिनको जो इंटेलिजेंट लोग थे उन्होंने कर ली जॉब, जिन्होंने नहीं थी वो एडटेक ज्वाइन कर लिया या फिर कुछ और बिजनेस में चले गए या गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर ली। अब जो twenty twenty three and twenty twenty four के लोग हैं, अब मार्केट में क्या था, रिसेशन का फियर। देखो एक होता है रिसेशन, एक होता है रिसेशन का फियर, ठीक है। इंडिया में रिसेशन आया ही नहीं, फियर आया, और वो फियर ना ज़्यादा खतरनाक होता है, और वो फियर कौन बना के रखता है, अपर मैनेजमेंट। और वो बनाएंगी, वो बनाएंगी ताकि नीचे वाले लोग डरे रहें, ज़्यादा पढ़ाई करें, ज़्यादा सिंसियर होएं और वो सिलेक्टेड लोग ही आ पाए। Getting what I am saying? तो मैं तुमको बता रहा हूँ ना, रिसेशन का फियर था, अब वो खत्म हो गया। खत्म भी करना है, किसको करना है, तुम्हें करना है, वो तुमको नहीं लेना, देने वाला आपको कुछ भी लोड देगा बट आपको नहीं लेना। अभी अगर आप टीसीएस के देखो, टीसीएस इतनी सारी हायरिंग कर रही है, अगर आप टीसीएस का भी देखो ना कितनी सारी हायरिंग कर रही है यार, मतलब फ्रेशर्स को अगर वो निंजा जिसके पास बेसिक नॉलेज है थ्री पॉइंट थ्री सिक्स का पैकेज दे रही है, डिजिटल वाले लोगों को सेवन लाख का पैकेज दे रही है, इसी तरह इन्फोसिस भी आपको पावर प्रोग्रामर से एट और नाइन एल पी ए का पैकेज दे रही है। फिर उसके बाद प्राइम, प्राइम वाले जो रहेंगे उनको नाइन से लेके इलेवन का एल पी ए का पैकेज भी दे रही है। आपको एक जाते जाते एक स्टोरी बता देता हूँ, ये तो था कि हायरिंग बहुत स्पीड पे अब होने वाली है, तो मैं बोलता हूँ अपनी सूट बूट टाई रखो और नॉलेज अपनी रेडी रखो, और ज़्यादा ए आई वी आई के पीछे टेंशन मत लो कि ये ले ऑफ कर देगा, ये वो सब कर देगा, नहीं। Okay, it's an add on. आपने किसी टाइम पे मोबाइल वो बटनों वाला यूज़ कर सकते हो, अब ये मोबाइल में कितना कुछ आ गया है, फिर टैब आ गया, टैब के अंदर टैब, एक तरह से लैपटॉप और मोबाइल का कॉम्बिनेशन, ये टेक्नोलॉजी इवॉल्व करती रहेगी, बस बेंच मार्क सेट करती रहेगी। ओके, इन्फ्लेशन बढ़ती रहेगी, आपका पैकेज भी बढ़ेगा अगर आप उस टाइप की नॉलेज ले लोगे। सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड। एक लड़का बता देता हूँ, लास्ट में जाते थे पावर प्रोग्रामर बन गया, कैसे बन गया?
उसने चीटिंग करके एग्जाम क्लियर कर दिया, अपने दोस्त से करवा लिया, इंटरव्यू के लिए उसने प्रिपरेशन कर ली, वो बेसिक क्वेश्चंस उसको पता थे क्या पूछते हैं, वो कर लिया। फिर उसके बाद पावर प्रोग्रामर करके अंदर चला गया, आठ लाख का पैकेज, और उसको ट्रेनिंग मिली, ओके डॉट नेट के ऊपर, वो कर ली। फिर एक प्रोजेक्ट में चला गया। अब वहाँ पे क्या हुआ, समहाउ उसके साथ एक चीज़ बुरी हो गई थी कि वहाँ पे जब प्रोजेक्ट में गया ना, उसके पास टेक्निकल नॉलेज नहीं थी और वहाँ पे कोई हेल्प नहीं करा रहा था, तो वहाँ पे क्या हुआ, वो सर्वाइव नहीं कर पाया और मैनेजर के साथ थोड़ा सा ये attitude problem, ego problem, ego hurt होगी, तो वहाँ से वो तीन महीने में निकल गया। तो प्रॉब्लम क्या हुआ, उसका कहीं ना कहीं एक वर्क एक्सपीरियंस में इंटरनल इन्फोसिस के छप गया कि भाई इसने तीन महीने काम किया, ज़्यादा देर टिका नहीं, ठीक है। फिर उसने क्या किया, दोबारा दूसरे प्रोजेक्ट के लिए अप्लाई किया, मिला नहीं, मिलते मिलते ऐसे करते करते छः महीने से ज़्यादा हो गए। अब जब तुमको ओवरऑल एक्सपीरियंस, अब एक साल हो गया और तुम काम नहीं कर रहे हो, पावर प्रोग्रामर हो, इन्फोसिस ने क्या किया, एक साथ सबके सबके गले पे तलवार चला दी, जितने भी लोग बेंच पे बैठे पावर प्रोग्रामर, सबसे पहले उनको पकड़ा। ओके, जब तुमको पता है तुम मार्केट में एवरेज से ज़्यादा पैकेज लेकर बैठे हो, then please try to maintain it, sustain with it, understood. नहीं तो फिर सीधा क्या होगा, पीआईपी या ले ऑफ। और इस समय मार्केट में बहुत सिली सिली रीजन से पीआईपी में डाला जा रहा है। आपने अगर मैनेजर का कहना नहीं माना, रात के आठ बजे कॉल नहीं किया, उठाया उनका, वीकेंड पे अगर आपने काम करने से मना कर दिया या कुछ भी, अगर देखो वर्क फ्रॉम होम अभी सिंपल सा रीज़न है कि तुमने अगर मुझे मना कराना किसी भी चीज़ के लिए, निकाल दूंगा, सिंपल। ऑफिस नहीं आ रहे थे, हाइक नहीं दूंगा, प्रमोशन नहीं दूंगा, तुमने ये नहीं किया, केटी नहीं दिया, फलाना ढिमकाना नहीं किया, ट्रेनिंग नहीं करी, तुमको तुम्हारा प्रमोशन नहीं करूंगा, हाइक नहीं करूंगा, बहुत सारे रीजंस हो गए, सिंपल हो गया, फुल पावर है। Understood what I am saying. तो बेटर है एक मेरा लाइफ लेसन याद रखना, कभी भी बहस मत करना, कितना भी गुस्सा आ रहा आ क्यों ना आ रहा हो, बोल देना हेलो हेलो नेटवर्क नहीं आ रहा, हेलो, बाद में कॉल बैक कॉल बैक करूँ थोड़ा सा नेटवर्क में आके, बस खत्म। अपने मन पहले शांत रखना, सामने वाला आपको कितना भी भड़काएगा मत भड़कना, समझ गए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, चलता हूँ, दुआ में याद रखना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना जो आप नहीं करते। ओके जी, bye bye, see you, bye bye.